Good morning students, welcome in math class exercise 2.1 write the predecessor of 1058। Last video में मैंने आपको सक्सेसर के बारे में बताया था। Successor mean just after number, predecessor mean just before number, यानी कि वन माइनस कर दो प्रीडेसर आ जाता है। 1058 minus 1, answer is 1057। 18,900 का प्रीडेसर निकालने के लिए वन माइनस करेंगे इसमें से टेन माइनस, सबसे पहले तो यहाँ जीरो, यहाँ जीरो, इस नाइन से बोरो करेगा टेन हो जाएगा, इससे फिर ये बोरो कर लेगा यहाँ टेन हो जाएगा, यहाँ nine, ten minus one nine, फिर नाइन, यहाँ एट और eighteen, eighteen thousand eight hundred ninety nine. Question C twenty seven lakh fifty two thousand six hundred eighteen, इसका प्रीडेसर निकालने के लिए वन माइनस कर लो इसमें से, यही कर देती हूँ मैं माइनस वन, देखो eight minus one seven, one six two five twenty seven, क्या आ जाएगा twenty seven lakh fifty two thousand six hundred seventy. Five crore nineteen lakh seventy two thousand का प्रीडेसर निकालने के लिए माइनस वन कर लो, टेन माइनस वन नाइन, यहाँ भी नाइन, इधर नाइन, यहाँ one seven nine one five, five crore nineteen lakh seventy one thousand nine hundred ninety nine, five crore nineteen lakh seventy one thousand nine hundred ninety nine. Smallest seven digit number का प्रीडेसर निकालना है। स्मॉलेस्ट सेवन डिजिट नंबर क्या होता है? ये सेवन डिजिट का सबसे स्मॉलेस्ट नंबर है टेन लाख। इसका प्रीडेसर निकालने के लिए वन माइनस करो इसमें से, यहाँ से बोरो आती रहेगी, टेन माइनस वन नाइन, यहाँ भी नाइन, इधर नाइन, नाइन, नाइन और ये भी nine, nine lakh ninety nine thousand nine hundred ninety nine. अब ग्रेटेस्ट फाइव डिजिट नंबर का प्रीडेसर निकालना है। ग्रेटेस्ट फाइव डिजिट नंबर होता है ninety nine thousand nine hundred ninety nine. इसका प्रीडेसर निकालने के लिए वन माइनस कर दो, nine minus one eight, nine nine, ninety nine thousand nine hundred ninety eight. ये प्रीडेसर है ग्रेटेस्ट फाइव डिजिट नंबर का। नेक्स्ट है application based questions using the number line find four plus six ten. Four में सिक्स ऐड करना है, फोर कहाँ है? यहाँ, फोर से फाइव पे, फाइव से सिक्स पे, सिक्स से सेवन पे, सेवन से एट पे, वन टू थ्री फोर हो गए, सिक्स ऐड करने हैं।
फाइव और वन सिक्स। आंसर कितना आ गया हमारे पास? टेन। फोर में सिक्स ऐड करना था, one two three four five six, six add हो गया टेन। नेक्स्ट है B part, twelve minus five. Twelve में से फाइव माइनस करके दिखाना है। ट्वेल्व कहाँ है हमारे पास? ट्वेल्व। अब वापिस आना है, एडिशन में हम आगे जाते हैं, सब्ट्रैक्शन में वापिस आएंगे, फाइव टाइम वापस आना है। ट्वेल्व से वन आए इलेवन, टू आए टेन हो गया, थ्री आए नाइन, फोर आए एट, फाइव आए सेवन। आंसर कितना आ गया? Seven. Next fifteen plus two, fifteen में टू ऐड करना है। वेयर is fifteen? Fifteen से टू आगे चलना है हमने, वन गए सिक्सटीन आ गया, नेक्स्ट वन और गए, answer is seventeen. Three multiply five, यानी कि three multiply five number line पे करके दिखाना। सबसे पहले थ्री, थ्री मल्टीप्लाई फाइव, यानी कि थ्री को फाइव टाइम जंप करवाना है। पहले जीरो से थ्री पे जाएंगे वन टाइम, अब one two three, three six पे जाएंगे, टू टाइम हो गया, वन टू थ्री, अब नाइन पे जाएंगे, थ्री टाइम्स हो गया, टू टाइम्स और, वन टू थ्री, अब ट्वेल्व पे जाएंगे, अब वन टू थ्री, अब जाएंगे हम फिफ्टीन पे, तो आंसर कितना आ गया? फिफ्टीन। थ्री थ्री का गैप है ना, three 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 three, answer आ गया फिफ्टीन। एट टू जा, वैसे तो हमें पता है एट टू जा सिक्सटीन होता है। एट को टू टाइम, पहले जीरो से एट पे जाएंगे, वन टाइम हो गया, फिर eight one two three four five six seven eight, अब सिक्सटीन पे आना है, फिर सिक्सटीन पे एट और एट, आंसर कितना हमारे पास? सिक्स टू एट जा sixteen. Identify which whole number out of the pair is on the left of other number on the number line. देखो ये एक नंबर लाइन है, ये मान लो कोई नंबर है, इसके लेफ्ट में नंबर जो होंगे जो उससे लेस होंगे, राइट में कौन से नंबर होंगे जो इससे ग्रेटर होंगे, तो लेस होगा वही ग्रेटर, लेस होगा वही लेफ्ट पे होगा। अब टू सेवेंटी और सेवन ट्वेंटी में टू सेवेंटी स्मॉल है, टू सेवेंटी यहाँ आएगा, सेवन ट्वेंटी आगे जाके आएगा। टू सौ, टू सेवेंटी स्मॉल है तो लेफ्ट में कौन सा होगा? टू सेवेंटी। नेक्स्ट है one thousand eight hundred ninety nine, one thousand eight hundred ninety five, ninety five small है ना, eight hundred ninety five small है one thousand eight hundred ninety nine से, तो लेफ्ट में कौन सा होगा? One thousand eight hundred ninety five. अब ये है two lakh sixteen thousand thirty five, One lakh sixty two thousand thirty five, ये टू लाख है, टू लाख तो ज़्यादा होगा। One lakh sixty two thousand thirty five is small than two lakh sixteen thousand thirty five, तो लेफ्ट पे कौन सा होगा? One lakh sixty two thousand thirty five. अब है six crore, sorry sixty one lakh five thousand two hundred eighty four, ये two crore five lakh seventeen thousand nine hundred thirty four, ये वाला स्मॉल है लैख है, ये करोड़ में है, तो क्या आएगा? Sixty one lakh five thousand two hundred eighty four is less than two crore five lakh seventeen thousand nine hundred thirty four. तो लेफ्ट में कौन सा होता है? जो लेस होता है ये लेफ्ट में होएगा। Fill in the missing numbers using the properties of addition and subtraction of whole numbers. 8916 में से क्या माइनस करें कि 8916 आए। ये मैंने आपको एडिशन की आइडेंटिटी प्रॉपर्टीज में बताया था कि सॉरी सब्ट्रैक्शन की जीरो प्रॉपर्टीज थी कि किसी a minus zero is equal to a, किसी भी नंबर में से अगर हम जीरो को माइनस करते हैं तो वही नंबर आंसर आ जाता है, यहाँ आएगा जीरो। आगे one thousand seven hundred eighty three plus two thousand nine hundred fourteen, अब इस साइड है one thousand seven hundred eighty three, यहाँ ब्लैंक्स दिया हुआ है, तो ये थी कॉमोटेटिव प्रॉपर्टी थी A plus B is equal to B plus A. देखो ए प्लस बी तो बी प्लस ए, ए दिया हुआ है two thousand nine hundred fourteen, इधर आ जाएगा कॉमोटेटिव प्रॉपर्टी के अंतर्गत। ये है twenty thousand one hundred seventy eight plus dash plus seven thousand one hundred nineteen, ये है एसोसिएटिव प्रॉपर्टी है एडिशन की, A plus B bracket plus C, इधर A plus B plus C पे ब्रैकेट आ जाएगा। तो ए क्या है हमारे पास twenty thousand one hundred seventy eight, B plus C है, यहाँ बी की वैल्यू नहीं दी हुई है तो बी आ जाएगा फाइव थाउजेंड सिक्स हंड्रेड ट्वेल्व। ये थी एसोसिएटिव प्रॉपर्टी। आगे है seven thousand one hundred eighty one is equal to seven thousand one hundred eighty one, ये है एडिशन की आइडेंटिटी प्रॉपर्टी। अगर किसी भी नंबर में हम जीरो को ऐड करते हैं तो वो आंसर वही नंबर आ जाता है, zero plus seven thousand one hundred eighty one is equal to seven thousand one hundred eighty one. Next है five thousand one hundred ninety two minus dash is equal to zero, ये माइनस की जीरो प्रॉपर्टी को ही अलग किया हुआ है, A minus zero is equal to A होता है, यहाँ A minus A is equal to zero, same number में से सेम नंबर को माइनस करते हैं तो जीरो आंसर आ जाता है। Next question Find the sum by suitable rearrangement. Rearrangement मतलब एसोसिएटिव प्रॉपर्टी के अकॉर्डिंग कर लेंगे हम, पहले दो को ऐड करके फिर तीसरे को ऐड करेंगे। अब यहाँ से देखो, पहले हम देखते हैं भी लास्ट में जीरो आ जाए वंस के प्लेस पे। देखो नाइन और एट को तो प्लस करेंगे सेवनटीन आएगा, ये वन और नाइन को प्लस करेंगे टेन आ जाएगा। तो इन दो नंबर्स को पहले प्लस करेंगे, टू थर्टी एट को बाद में। Seven hundred eleven plus one eighty nine plus two three eight. अब इनको ऐड कर लो, नाइन और वन टेन, वन कैरी, एट और वन नाइन और वन कैरी वाला टेन, अगेन वन कैरी, सेवन और वन एट और वन कैरी वाला nine plus two thirty eight, कितना बन गया एट थ्री नाइन और टू इलेवन। ईजी बन गई ना, री अरेंजमेंट करके हमें एडिशन को इजी बनाना है। यहाँ देखो two thousand five hundred eighteen, one thousand nine hundred three, three thousand five hundred two. यहाँ देखो टेन कहाँ से बनेगा, एट और थ्री तो इलेवन होते नहीं बनेगा, एट और टू टेन होगा। तो पहले हम इन दोनों को ऐड करेंगे, बाद में ये वाला ऐड करेंगे। Two thousand five hundred eighteen plus three thousand five hundred two bracket plus one thousand nine hundred three. पहले इन दोनों को ऐड कर लो, एट और two ten, one carry, one और one two, five five ten, one carry, three two five और one six plus one thousand nine hundred three. Add करो, three plus zero three, two plus zero two, nine plus zero nine, six और वन सेवन। सी क्वेश्चन है five thousand two hundred four plus six thousand seven hundred seventeen, one thousand sixteen plus two thousand eight hundred thirteen. अब जीरो बनाना हमने लास्ट में, फोर और सेवन तो इलेवन होता है, नहीं होता, फोर और सिक्स टेन होता है, तो इन दोनों को ऐड करेंगे। Five thousand two hundred four plus one thousand sixteen plus seven और थ्री टेन होता है, इन दोनों का पेयर बनेगा six thousand seven hundred seventeen plus two thousand eight hundred thirteen. Plus करो इनको, सिक्स और four ten, one carry, one plus zero one और कैरी वाला two, two plus zero two, five और one six plus seven three ten, one carry, one one two और वन कैरी वाला थ्री, एट और seven fifteen, one carry, six two eight और वन नाइन। अब इन दोनों को ऐड कर लो, zero plus zero zero, three two five, five और टू सेवन, नाइन और सिक्स फिफ्टीन। डी क्वेश्चन है one thousand nine hundred thirty five, six thousand seven hundred seventy two, eight thousand one hundred ninety eight, two thousand five hundred fifty. अब फाइव और टू तो सेवन होते ही नहीं होगा, फाइव और एट थर्टीन होते नहीं, फाइव और फाइव टेन होते, इन दोनों का पेयर बनेगा one thousand nine hundred thirty five plus two thousand five hundred fifteen plus eight और टू टेन होते हैं, इन दोनों का पेयर बनेगा six thousand seven hundred seventy two plus eight thousand one hundred ninety eight.
अब फाइव और five ten, one carry, three और वन फोर और कैरी वाला फाइव, फाइव और nine fourteen, one carry, two plus one three और वन फोर प्लस एट और two ten, one carry, nine seven sixteen और वन कैरी वाला सेवनटीन, वन कैरी, सेवन और वन एट और वन कैरी वाला नाइन, एट और सिक्स फोर्टीन, जीरो, फाइव और सेवन ट्वेल्व, वन कैरी, नाइन और फोर थर्टीन और वन कैरी वाला fourteen, one carry, four four eight और वन नाइन और वन। आपको टू पॉइंट वन एक्सरसाइज के six to ten question notebook में करने हैं, साथ में रिवाइज करने हैं। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें। नेक्स्ट टॉपिक का सब्सक्रिप्शन आपकी फ़ोन में ही आ जाएगा। Thank you, have a nice day.